नमस्ते दोस्तों मैं सोनिया गोयल जैपुर दापिंग सिटी चैनल पर आपका स्वागत करते हुँ अल्ची यानि फ्लैक सीट्स, प्रोटीन, फाइबर, ओमेगा 3 असिट और अनेक मिनरल से भरपूर होता है उर्जा का भंडार अल्ची स्वास्ते के लिए प्रकर्टी का एक परदान है तो आईए आज जानते हैं स्वास्ते के लिए अल्ची के 5 पाइबे एक चम्मच अल्ची पाउडर, 300 मिलिलिटर पानी में डाल कर उबाल लीजिए पानी आधा रहने पर इसे ठंडा कर लीजिए और इसमें आधा चम्मच शहद मिला लीजिए इसे रोजाना दिन में एक बार पीना चाहिए और साथ ही दिन पर खूब पानी पीना चाहिए इससे अस्थमा में बहुत जल्दी लाब बिलता है 20 ग्राम हल्ची के बुने हुए बीच 10 ग्राम शिकी हुई सौंग और 10 ग्राम शिकी हुई अजवाइन लीजिए इसमें आवशक्ता अनुसार नीबू का रस और काला नमक मिला लीजिए इसे दूप में रखकर सुखा लीजिए दिन में थोड़ा थोड़ा करके इस पूरे मिश्रन को दो से तीन बार में खाना चाहिए ऐसा रोजाना करने से मूँ की दुर्गन बहुत ही जल्दी ठीक हो जाती है पात चम्मच अल्ची के बीज लीजिए इन्हें तीन चम्मच इसब गोल के साथ पीज लीजिए इस मिश्रन में आवशक्ता अनुसार पानी मिला कर गाड़ा लेब बना लीजिए अल्ची के इस लेब को दर्द वाले जोड़ों पर लगाकर छोड़ दीजिए राद भर इसे लगा रहने दीजिए और सुभा इसे पुगोलीजिए ऐसा लगतार कुछ दिनों तक करने से जोड़ों के दर्द में बहुत अधिक लाब मिलता है 250 मिली लीटर घाजर के रस में एक चमच अल्ची का तेल अच्छी तरह मिला लीजिए इसे रोजाना दिन में एक बार पीना चाहिए इसे कबज का रुप जल्दी ही ठीक हो जाता है अल्ची के एक चमच बीज थोड़े से पानी के साथ पीस लीजिए इसे पीस कर इस तरह गाड़ा लेब बना लीजिए इस लेब को सिर यानि लालाट पर लगाना चाहिए और तीन से चार घंटे बाद पानी से धो लेना चाहिए ऐसा रोजाना दिन में एक या दो बार करना चाहिए इससे सिर्दस बहुत जल्दी ठीक हो जाता है आप ये सभी घरेलू उप्चार हमारी वेबसाइट जैफूरदपिंग सिटी डाट कॉम से हिंदी में फ्रिंट भी कर सकते हैं हर सोम बात मेरे घरेलू प्राकरतिक उप्चार और ब्यूटी टिप्स देखते रहने के लिए जैफूरदपिंग सिटी चैनल को फ्री सब्सक्राइब कीजिए प्राइब कीजिए